Hello friends, Java programming के लेक्चर नंबर 23 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग arraycopy method पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। arraycopy method का मतलब क्या है, arraycopy method हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, उसके पहले ज़रा सा समझें कि assigning a value of an array variable to another array variable will copy only the reference. देखिए, एरे जो हम बनाते हैं जावा में, उस एरे में जावा में जो एरे हम बनाते हैं एक्चुअल में वो एक ऑब्जेक्ट है। अगर हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो ऑब्जेक्ट की कॉपी और सामान्य डेटा की कॉपी में अंतर है, इस बात को आपको समझना होगा और उसी पर हम डिस्कशन करेंगे। बोलता है copy the value of a portion of the value stored in an array to another array. तो यहाँ पर दो बात बोलता है, एक वैल्यू की बात होती है, एक पोर्शन की बात होती है। पोर्शन ऑफ वैल्यू मतलब किसी भी पार्ट को पार्टीशन करके हम इस काम को कर सकते हैं। अब ये क्या है ये समझ में आ जाएगी अभी कि कॉपी द वैल्यूज और a portion of the value stored in an array to another array. इस method का एक्चुअल यूज जो है वो यही है कि एक एरे को दूसरी कॉपी हम बना रहे हैं, दूसरे एरे में हम डेटा चेंज करना चाहते हैं, तो इस method का इस्तेमाल करते हैं। ये है arraycopy method. arraycopy method का सिंटैक्स जो है उसको पहले देख ले। वॉइड arraycopy, और arraycopy method में जो हम ऑब्जेक्ट पास करेंगे उसमें क्या क्या है, ऑब्जेक्ट सोर्स एरे। सीधी सी बात है कि सोर्स एरे जो एरे हमने पहले बनाया है जिसकी कॉपी हम करना चाहते हैं उस एरे का नाम हम देंगे, उसके ऑब्जेक्ट का नाम देंगे। एक्चुअल में ऑब्जेक्ट ही तो हम रियल टाइम एंटिटी है, तो object source array int source start position, जहां से कॉपी करना हो उसका स्टार्टिंग पोजीशन देंगे सोर्स एरे का। उसके बाद ऑब्जेक्ट डेस्टिनेशन एरे, फिर इंट डेस्टिनेशन स्टार्ट पोजीशन, और फिर enter number of elements to be copied, कितने एलिमेंट को कॉपी करनी है। इस बात को आप ऐसे समझें कि देखिए, मान लेते हैं एक एरे हम बनाते हैं, ये एरे है ए आर आर वन। एक और एरे हम बनाए, ये एरे है ए आर आर टू, ठीक है। इसमें हम ऐसा मान के चलते हैं, मान लेते हैं हम फाइव एलिमेंट रखे हैं, यहाँ भी हमने फाइव एलिमेंट का एरे बनाया है। अब इस एरे के एलिमेंट अगर मान लेते हैं five, ten, fifteen, twenty and twenty five, ये एलिमेंट है। तो ये जो सिंटैक्स है ये क्या कहता है कि आप चाहें तो इसको इसमें कॉपी कर दे डायरेक्ट। अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या होगा, five, ten, fifteen, twenty, twenty five, duplicate copy तैयार हो गई। लेकिन जावा लैंग्वेज जो है बड़ा पावरफुल फीचर देता है। आप अगर चाहें तो इसको ऐसे नहीं करके आप ऐसा कर सकते हैं कि इस एरे को हम बिट शिफ्ट कर सकते हैं, इसको यहाँ कॉपी करेंगे, आगे में जीरो जीरो हम डाल देंगे। क्या ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो ऐसा नहीं करके इस डेटा को ही शिफ्ट कर दें, हम कहें कि नहीं टेन से हम स्टार्ट करेंगे, मतलब ten, fifteen, twenty, twenty five और लास्ट में कोई वैल्यू नहीं है तो जीरो। तो तीन तरीका है, या तो एग्जैक्ट कॉपी आप कर लें, या सोर्स के वैल्यू को डेस्टिनेशन में आप लेफ्ट या राइट शिफ्ट कर लें। ये दोनों फैसिलिटी प्रोवाइड करता हमारा arraycopy method है। अब इसका एक्चुअल प्रोग्राम में सिंटैक्स क्या होगा, कैसे लिखेंगे, तो सिस्टम डॉट arraycopy, देखिए हमने ए आर आर वन रखा है फर्स्ट एरे, हमने स्टार्टिंग लोकेशन रखा है जीरो, जीरो मीन्स क्या है, इंडेक्स वैल्यू, तो ये जीरो इंडेक्स है zero one two three four, यहाँ भी इंडेक्स की बात हो गई zero one two three four. अब देखिए ए आर आर वन का zero location, A R R two, अब ये क्या हुआ, object source array, A R R one, source start position zero, object destination A R R two, destination start position zero और ए आर आर वन का लेंथ। तो हाँ, लेंथ की भी बात होगी कि भाई साइज क्या है, साइज आपको बताना होगा। अब इस साइज में और इस पोजीशन में आप या इस पोजीशन में चेंज कर सकते हैं। अगर यहाँ पर ऐसा हम लिखें कि ए आर आर ज़ीरो के वैल्यू को आप ए आर आर टू से स्टार्ट करें। इसका मतलब क्या हुआ कि अब जो कॉपी हम करेंगे इस वैल्यू को, वो निश्चित रूप से जीरो पोजीशन टू में जाएगा। तो जी टू में जाएगा मतलब फाइव टेन फिफ्टीन ये कॉपी होगी और आगे का एलिमेंट एरे में जीरो हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं करके हम यहाँ जीरो रखें, यहाँ पर अगर टू दे दे तो सोर्स के सेकंड वैल्यू को यहाँ जीरो लोकेशन में डालना होगा। अब देखिए ये फिफ्टीन हो गया, ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया। ये दोनों तरीका है या नहीं तो इनिशियल स्टेट में अगर हम यहाँ जीरो ही रखें तो कोई चिंता की बात ही नहीं है, आसानी से आप इसको जस्ट डुप्लीकेट कॉपी कर सकते हैं। Five, ten, fifteen, twenty, twenty five. तमाशा रखते हैं, आप समझ गए बात को कि तीन तरीके हैं आपके पास। आप सोर्स की एग्जैक्ट कॉपी कर लें, सोर्स को डेस्टिनेशन में शिफ्ट करके रखें, लेफ्ट शिफ्ट करके रखें, राइट शिफ्ट करके रखें। और ये सारे फीचर arraycopy method के पास उपलब्ध हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चाहते हैं। अब इसको और डिटेल में ठीक से समझने के लिए हमको थोड़ा सा और काम करना होगा। एक छोटा सा प्रोग्राम हमने बनाया है, आप देखिए ये प्रोग्राम क्या करता है। ये जो प्रोग्राम है पब्लिक क्लास टेस्ट क्लास एक हमने बनाया है, इसमें इंट नम वन और नम टू। अब जरा गौर से देखें, ये एरे से संबंधित प्रोग्राम नहीं है, केवल समझने के लिए है कि हमने एक वेरिएबल बनाया, उस वेरिएबल का नाम हमने क्या रखा, नम वन। एक दूसरा वेरिएबल हमने बनाया जो है नम टू। इस स्टेटमेंट का तो यही मतलब है, इंट नम वन और नम, नम टू नाम से इंटीजर टाइप का वेरिएबल हमने बनाया। हमने क्या किया उसके बाद नम वन में वैल्यू पुट किया हंड्रेड और फिर num two is equal to num one. इसका मतलब है कि हमारा स्टेटमेंट इन दोनों के इक्विवेलेंस का है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, वन हंड्रेड लिख दिया हमने, इसलिए कि नम टू और नम वन इक्विवेलेंट है। हमने कॉपी किया, असाइन नहीं किया, बल्कि यहाँ असाइनमेंट में हम लिखते हैं N two is equal to hundred, ऐसा हमने नहीं लिखा, हमने लिखा num two is equal to num one. तो नम टू का वैल्यू नम वन में कॉपी हो जाएगा, नम वन से कॉपी हो जाएगा। तो ये काम हमने किया। इसके बाद system out print L N number one और नंबर टू को प्रिंट के लिए हमने भेज दिया। स्वाभाविक है कि हमारा आउटपुट क्या होगा, नम वन बराबर हंड्रेड, नम टू बराबर हंड्रेड। यही तो हम चाह रहे थे, यही काम हुआ, सामान्य तरीका है। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हम करेंगे, जरा देखिए क्या होता है। अगर यहाँ पर हम ये काम नहीं करें और नम वन को एक एरे हम मान लें, ए आर आर वन कर लें, जरा सा देखें, ऐसे आप वैल्यू कुछ भी रख लें कोई फर्क नहीं पड़ता है। A R R one equal to five, ten, fifteen, twenty and twenty five. ये काम हमने कर लिया। इसके बाद हमने क्या किया, int A R R two equal to A R R one. ऐसा हम नहीं कर सकते, हम एक काम करते हैं, ए आर आर टू इसके बाद हम लिखते हैं A R two equal to A R R one. अब जरा देखिए ये क्या हो रहा है। हमने एक एरे बनाया ए आर आर वन, उसमें वैल्यू हमने डाल दिया फाइव। अब उस फाइव एरे के लिए एक न्यू एरे हमने बनाया, तो हमने A R R two new array object बनाया। इसका मतलब हो क्या रहा है, जो ही हमने एक एरे बनाया तो एरे का कॉन्सेप्ट जावा में आप पढ़ चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले एक वेरिएबल बनता है, यह है लेंथ, और ये लेंथ है फाइव, इसका मतलब फाइव एलिमेंट के एरे हैं।
Zero one two three four. और हमने जो क्रिएट किया एरे, न्यू एरे टू, तो ए आर आर टू ये हो गया और ये इसको पॉइंट करेगा, ये इसको पॉइंट करेगा। ये स्ट्रक्चर है एरे डिजाइनिंग का। तो एरे जब डिज़ाइन आप करते हैं तो स्वाभाविक है कि एक एरे और हम बनाएंगे। एक और एरे अगर हम बनाते हैं तो हमने पहले मान लेते हैं क्रिएट किया ए आर आर वन, फिर से हमने बनाया ए आर आर टू, फिर से स्पेस क्रिएट किया गया। तो आप इस तरह से बना लें। ये है हमारा length zero one two three four, five element का ये भी है। लेंथ आप यहाँ लिखें या इस तरह से बना लें। और ये है ए आर आर टू, ये है ए आर आर वन, ये इसको पॉइंट करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर स्टेटमेंट हमने लिखा है A R R two equal to A R R one, जो नॉर्मल हमारा method है, उसमें ऐसा कुछ नहीं होगा कि ये जो आपका रेफरेंस वेरिएबल है इस पॉइंट को जो ही हमने इस यहाँ पे ऐसे लिखा, ये सीधे पॉइंट इनको नहीं करके यहाँ करेगा, क्योंकि हमने लिखा A R R one equal to A R R two. तो ये ए आर आर वन जिस एरे को रेफरेंस कर रहा था, जिसको पॉइंट कर रहा था, ए आर आर टू ए को अगर ए आर आर वन आप करते हैं तो सीधी सी बात है कि इसको पॉइंट करेगा। ये क्या होगा, ये यूजलेस हो जाएगा, इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है क्योंकि दूसरा एरे बना ही नहीं। केवल हमने जो ही न्यू एरे बनाया, एक रेफरेंस बनाया, उस रेफरेंस को ए आर आर वन से जोड़ दिया। तो इस बात को अब आप समझ रहे हैं कि अगर हमको दूसरा एरे बनाना था तो हम ऐसे नहीं कर सकते थे। हम कैसे करेंगे, arraycopy method का इस्तेमाल करेंगे। arraycopy method का इस्तेमाल अगर हम करते तो हमें ये करने की ज़रूरत नहीं थी। हम दूसरा एरे नहीं बना, दूसरा एरे जो हमने क्रिएट किया, हम इसी एरे को यूज करेंगे और इस एरे को यूज करते हुए अब हम यहाँ पर ए आर आर वन या टू लिखने की हमको ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमें इस स्टेटमेंट को लिखने की ज़रूरत है। हम आशा रखते हैं आप समझ गए होंगे कॉन्सेप्ट को। तो arraycopy method बड़ा पावरफुल method है, जिसके सहयोग से हम ये काम कर सकते हैं और हम एक नए एरे की कॉपी बना सकते हैं। कि एरे चूंकि ऑब्जेक्ट है तो इसकी कॉपी आप डायरेक्ट ट्रेडिशनल method से वेरिएबल का बैलेंस जो आप करते थे वो काम नहीं करेंगे। बात समझ में आ गई हुई? अब इसी बात को फिर से एक बार देख लेते हैं हम। अब ये क्या कह रहा है कि assigning the value of an array variable to another array variable will copy only the reference. ये जो पहली बात हमने बताई कि अगर सिर्फ असाइन कर देते हैं एक array is equal to second array third array, तो वो केवल उसके रेफरेंस की कॉपी करता है, पूरे एरे की कॉपी नहीं करता। तो क्या करेंगे, कॉपी the value और a portion of the value. अब आप समझ गए कि इसकी पूरे वैल्यू को कॉपी भी कर सकते हैं, इसके पार्ट को भी कॉपी कर सकते हैं। Stored in an array to another array, we use array copy method. तो arraycopy method का क्या कॉन्सेप्ट है, क्यों इसका इस्तेमाल करते हैं, इनका एक्चुअल जो सिंटैक्स है उसको आपको ध्यान में रखना है। और जब भी आप यूज करेंगे, मतलब अगर हम यहाँ ऐसे नहीं लिख करके इसी को एरे वन एरे टू लिख करके इस लाइन को यहाँ जोड़ दें तो हमारा काम आसान हो जाएगा।